Good morning students. Welcome in online classes which are given by Saint Angels Public School. Class 5th, subject Hindi, chapter 3, HONHAR BIRWAN KE HOTE CHIKNE PAAT, जो कि एक कथा पर आधारित है। स्टूडेंट्स, लास्ट वीडियो में हमने आपको चंद्रगुप्त के बारे में बताया था। हमने आपको बताया था कि चंद्रगुप्त बचपन से ही राजा बनने का ख्वाब देखता था। राजा बनने के योग्य प्रतिभा और गुण बचपन से ही उसके आचरण में दिखाई देने लगे थे। एक बार चंद्रगुप्त अपने साथी मित्रों के साथ राजा राजा खेल रहे होते हैं, तब वहीं कुछ दूरी पर बैठे चाणक्य उनकी बोलने की चतुराई और कुशल नेतृत्व क्षमता से बहुत ही प्रभावित होते हैं और चंद्रगुप्त को मगध का शासक बनने का आशीर्वाद देते हैं। चाणक्य चंद्रगुप्त की माँ मूरा को बताते हैं कि चंद्रगुप्त की हस्तरेखाएं बड़ी ही प्रबल हैं, उसकी शिक्षा की उचित व्यवस्था की जाए। आइए स्टूडेंट्स, अब कहानी का शेष भाग पूरा करते हैं। चंद्रगुप्त बचपन से ही बड़े निर्भीक, निर्भीक का अर्थ होता है निडर। चंद्रगुप्त बचपन से ही बड़े निर्भीक, स्वाभिमानी और बुद्धिमान थे। एक बार मगध के राजा नंद ने अपने दरबारियों, सेवकों तथा देशवासियों की बुद्धि की परीक्षा के लिए एक योजना बनाई। उन्होंने अपनी राजधानी पाटलिपुत्र के राज दरबार में लोहे के पिंजरे में शेर की मूर्ति रखवाई और राज्य भर में ढिंढोरा पिटवा दिया कि जो भी व्यक्ति लोहे के पिंजरे को बिना तोड़े शेर को बाहर निकाल देगा, उसे राज्य की ओर से 1000 सोने की मुद्राएं दी जाएंगी और उसकी मनचाही मांग भी पूरी की जाएगी। इस सूचना को सुनकर चंद्रगुप्त राज दरबार में पहुंचे। वहां जाकर उन्होंने पिंजरे में बंद शेर को अच्छी तरह देखा।
दरबार के सभी लोग सिर नीचे किए हुए बैठे थे। बालक चंद्रगुप्त ने बड़े उत्साह उत्साह का अर्थ होता है जोश, बालक चंद्रगुप्त ने बड़े उत्साह से कहा, महाराज, मैं इस शेर को बाहर निकाल सकता हूँ। सभी राजदरबारी उस बालक की ओर आश्चर्य आश्चर्य का अर्थ होता है हैरानी। सभी राजदरबारी उस बालक की ओर आश्चर्य से देखने लगे। राजा नंद को भी बड़ा आश्चर्य हुआ। चंद्रगुप्त ने पुनः कहा, महाराज, मुझे शेर को बाहर निकालने की आज्ञा दे। राजा नंद ने कहा, ठीक है, निकालो शेर को पिंजरे के बाहर। ध्यान रहे, तुम पिंजरा नहीं खोल सकते हो। चंद्रगुप्त बोले, ठीक है महाराज, परंतु इस कार्य के लिए मुझे एक जलते हुए दीपक की आवश्यकता है। राजा नंद के आदेश पर जलता हुआ एक दीपक राज दरबार में मंगवाया गया। चंद्रगुप्त ने सलाखों के बीच से दीपक को शेर के पास रखा। मोम का बना हुआ शेर पिघलने लगा। उसकी बुद्धिमानी देखकर सभी हैरान हो गए। हैरान का अर्थ होता है चकित होना। उसकी बुद्धिमानी देखकर सभी चकित हो गए। राजा नंद ने उसकी प्रशंसा करते हुए उसे एक हजार सोने की मुद्राएं दी और उसकी मनचाही मांग के विषय में पूछा। चंद्रगुप्त ने मनचाही मांग के रूप में अपने पिता को बंदी गृह अर्थात कारागार से मुक्त कराया। बचपन से ही बुद्धिमानी और साहस दिखाने के कारण उनके लिए यह कहना सही होगा कि HONHAR BIRWAN KE HOTE CHIKNE PAAT। वही बुद्धिमान, तेजस्वी, न्यायप्रिय चंद्रगुप्त काफी लंबे समय तक मगध के सम्राट रहे और चाणक्य उनके महामंत्री बने।